देखो ये वाले क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, इसमें बेसिकली ये cyclotron का क्वेश्चन है। इस, इस वाले क्वेश्चन में हमें क्या करना है कि alternating electric field frequency nu जो है अप्लाइड हो रहा है across the D's of a cyclotron. Obviously I hope कि आप cyclotron पढ़े होंगे। बेसिकली थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा कि cyclotron एक डिवाइस है जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के में यूज होता है। और यहाँ से आ, ये इस टाइप के डीज होते हैं, सर्कुलर बॉक्स होते हैं, और यहाँ एक वेरिएबल फ्रीक्वेंसी का सोर्स लगा रहता है प्लस माइनस, और ऊपर में मैग्नेटिक फील्ड लगी रहती है नॉर्थ पोल और साउथ पोल जो कि यहाँ से, और इस फ्री ये जो सोर्स है ये इसकी फ्रीक्वेंसी न्यू दिया है, तो इसको मैं न्यू को एफ लिख देता हूँ जिसे बाद में वेलोसिटी के साथ कंफ्यूजन ना हो। और इसमें एक चार्ज पार्टिकल यूं एक्सेलरेट करता है। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, थ्योरेटिकली आप पढ़े होंगे, थ्योरेटिकली मैं डिस्कस करेंगे। कुल मिला के ये जो क्वेश्चन है motion of charge particle in magnetic field से रिलेटेड है। एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के कैपिटल आर रेडियस में मूव करता है तो उसी से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा आपको सोचने की जरूरत नहीं है कि ये जिसका मास एम है तो उस मैग्नेटिक फील्ड और काइनेटिक एनर्जी की कैलकुलेशन करनी है यार। तो चलो इसको करते हैं बेसिकली। अब अगर एक हमारे पास रेडियस, ये वाली रेडियस आर है, क्लियर है, इस रेडियस में एक positively charge particle Q circular path में मूव कर रहा है तो उसकी मैग्नेटिक फील्ड और काइनेटिक एनर्जी लिखनी है। तो सबसे पहले हम काइनेटिक एनर्जी लिख लेते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी अगर मैं इसको लिखूं तो हाफ एम बी स्क्वायर होता है, half M V square velocity. ये रेडियस आर दिया था। अब वेलोसिटी को मैं लिख सकता हूँ v is equal to होता है आर ओमेगा, सर्कुलर मोशन में हम पढ़ के आए हैं। और cyclotron के केस में ये जो सोर्स की फ्रीक्वेंसी है ये इसकी प्रोटॉन की फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है। तो ये जो सोर्स की फ्रीक्वेंसी है प्रोटॉन की फ्रीक्वेंसी है, तो ओमेगा को मैं लिख सकता हूँ टू पाई एफ और रेडियस आर। तो ये वेलोसिटी अगर मैं उठा के रखूँ तो काइनेटिक एनर्जी मुझे दिखने लगेगा हाफ एम वेलोसिटी का square four pi square F square और कैपिटल आर स्क्वायर। टू ने टू को मार दिया, खत्म कर दिया, तो two pi square F square R square और multiplied by M, that is the kinetic energy. तो ये काइनेटिक एनर्जी फ्रीक्वेंसी के टर्म में आ जाएगी और कुछ बहुत बड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। तो two pi square F square R square M देख लो, kinetic energy two M pi square R square V square, मतलब ये हुआ कि जो है टू पाई, मतलब या तो ये सही है या तो ये सही है, ये कभी सही नहीं हो सकता, ये कभी सही नहीं हो सकता। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आ गया हम लोग। चलो, तो इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड भी हमें निकालना पड़ेगा। तो अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से निकालता हूँ तो बेसिकली जो मैग्नेटिक फील्ड है वो फ्रीक्वेंसी के टर्म में लिखना है यार। तो V is equal to होता है आर ओमेगा। अब यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड नहीं निकलेगा तो मैं आ, निकल तो जाएगा, थोड़ा प्रोसेस लेंदी हो जाएगा। तो मैं आपको आसान मेथड बताता हूँ मैग्नेटिक फील्ड निकालने का। तो omega is equal to two pi frequency है, बराबर है। अब ओमेगा को मैं खोल दूं तो मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा। ओमेगा जो सर्कुलर पाथ में अगर पार्टिकल मूव करता है तो ओमेगा हमको डायरेक्ट याद है, omega is equal to Q B upon M होता है। तो ये आ जाएगा टू पाई और फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी, magnetic field two pi frequency M से मल्टीप्लाई कर दें और क्यू को मैं ई लिख दूं तो ये मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आ जाएगी। तो इस हिसाब से टू पाई एफ एम ई यहाँ से मुझे सी ऑप्शन मैच कर जाएगा क्योंकि ये सही नहीं है। ठीक है, अब किसी को ओमेगा अगर याद नहीं है तो वो बहुत आसानी से डिराइव कर सकता है ओमेगा टाइम पीरियड। किसी किसी बच्चे को मान लो भूल गया तो ये मास्टर फार्मूला इधर याद रखो, master formula R is equal to M B over Q B, ये एक मास्टर मेन फार्मूला है। कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलर मूव करता है, सर्कल में चलेगा तो उसका ये मेन फार्मूला, ये तो याद कर लो ना भाई। तो अब सर्कुलर मोशन में पढ़े हैं, v is equal to होता है आर ओमेगा। तो सिंपल सी बात है, ओमेगा कैसे मुझे याद था मैं आपको बता दूं। तो v is equal to Q और इस m को नीचे लेके आओ तो ये वाली जो चीज़ है वो ओमेगा ही तो है, ये जो चीज़ है वो ओमेगा ही तो है। तो यहाँ से ओमेगा की जो वैल्यू होती है वो क्यू बी अपान एम, तो ये इसको याद कर लो, सिंपल सी बात है। नहीं तो आप ओमेगा को ऐसे भी तो निकाल सकते हो, टाइम पीरियड से भी निकाल सकते हो। टाइम पीरियड होता है टू पाई आर और डिवाइडेड बाय लीनियर वेलोसिटी भी, और यहाँ से जो है टू पाई, यहाँ से टू पाई या ओमे, ओमेगा इज इक्वल टू होता है टू पाई टी। तो यहाँ से, यहाँ से टाइम पीरियड रख दोगे तभी भी ओमेगा आ जाएगा। तो टू पाई रेडियस और लीनियर वेलोसिटी भी, रेडियस को M B over Q B डाल दो तो भी ने भी को ख़त्म कर दिया, तो टाइम पीरियड आ जाएगा टू पाई एम और ये आ जाएगा क्यू बी। तो फाइनली अगर मैं देखूं यहाँ से इसको रख दूं तो यहाँ से ओमेगा की जो वैल्यू आ जाएगी, ओमेगा वो आ जाएगी टू पाई, टाइम पीरियड जो है वो टू पाई अगेन और ये आ जाएगा एम और ये आ जाएगा क्यू बी। तो टू पाई ने टू पाई को ख़त्म कर दिया तो omega is equal to Q B upon M. तो ओमेगा एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है इधर motion of charge particle in magnetic field, इसको याद कर लो। आसान तरीका, ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला, इसे बहुत सारे result omega, time period, frequency, radius या और रेडियस थीटा डिग्री पर मूव करता है तभी भी याद कर सकते हो। It's master formula.